Hi guys, welcome to technical study zone. तो कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड किए थे जिसमें आप लोगों को बोले थे कि navy का जो 25 मार्क्स का जो GENERAL AWARENESS है उसके ऊपर डिस्कस करूंगा। तो उस वीडियो में हम लोग स्टैटिक जीके के ऊपर डिस्कस किए थे। तो स्टैटिक जीके का बहुत सारा क्वेश्चन अभी भी बाकी है, तो उस दिन जो है थोड़ा सा आप लोगों को डिस्कस किए थे। तो स्टैटिक जीके के ऊपर आज इस वीडियो में और जो क्वेश्चन आप लोग का होगा उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो स्टैटिक जीके का बहुत सारा क्वेश्चन है, उसके बाद जो है current affairs के ऊपर आप लोगों को डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं उस दिन जो लास्ट हमारा क्वेश्चन हुआ था वो था फर्स्ट इंडियन पायलट कौन था, इसके ऊपर हम ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो उसमें क्या था हमारा, फ़ोटोज़ देखे हम लोग वीडियो बनाए थे, तो फ़ोटोज़ देने में क्या होता है बहुत सारा टाइम लग जाता है, इसलिए आज बिना फ़ोटोज़ के आप लोगों को वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो आज का क्वेश्चन देख सकते हैं, आज का पहला क्वेश्चन है फर्स्ट एटॉमिक सबमरीन, ठीक है। तो फर्स्ट एटॉमिक सबमरीन कौन सा था, ये था आईएनएस चक्रा। उसके बाद फर्स्ट सबमरीन, फर्स्ट सबमरीन मतलब क्या, फर्स्ट इंडियन सबमरीन, यहाँ पे क्या होगा फर्स्ट इंडियन सबमरीन। तो फर्स्ट इंडियन सबमरीन जो हो जाएगा आईएनएस कालावरी, ठीक है। तो ये सब जो है navy का एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद first indi-, indigenous aircraft carrier Indian ship, यानी कि इंडिजीनियस का मतलब स्वदेशी, ठीक है। तो स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर से, शिप कौन सा था, आईएनएस विक्रांत, ठीक है। उसके बाद first post office opened in India, India में पहला पोस्ट ऑफिस कब ओपन हुआ, कहाँ ओपन हुआ, कोलकाता में सत्रह सौ, सत्ताईस में, ठीक है। उसके बाद first Indian recipient of Oscar award, किसको पहला जो है ऑस्कर अवार्ड मिला था, भानु अथैया। उसके बाद first atomic power station, first atomic power station कौन सा है, तारापुर में स्थित है, ठीक है। उसके बाद जो है first women president, women president first कौन है, आ, श्रीमती प्रतिभा पाटिल। उसके बाद फर्स्ट वोमेन प्राइम मिनिस्टर हम लोग सभी लोग जानते हैं श्रीमती इंदिरा गांधी। उसके बाद first, women governor, first women governor कौन थे, वो थे सरोजिनी नायडू। उसके बाद first women IPS officer, first women IPS officer कौन थे, Kiran Bedi. First women president of Indian National Congress, Indian National Congress यानी कि आईएनसी का फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट कौन था, एनी बेसेंट। उसके बाद first Indian women to swim across English Channel, तो इंग्लिश चैनल जो है कौन क्रॉस किया था, वो है, आरती साहा, जो कि है, महिला था, ठीक है। तो ये सब फर्स्ट महिला के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद first Indian women to get the Nobel prize, को किसको नोबेल प्राइज मिला था, मदर टेरेसा को 1979 में। उसके बाद first, Indian to climb Mount Everest, तो माउंट एवरेस्ट कौन चढ़े थे, बाचेंद्री पाल।
First Indian woman to get Bharat Ratna award, किसको पहला भारत रत्न अवार्ड मिला था, कौन सी महिला को? श्रीमती इंदिरा गांधी, ठीक है। उसके बाद first woman to get Jnanpith award, Jnanpith award कौन सी महिला को पहली मिला था? वो है आशा पूर्णा देवी। उसके बाद first woman president of Indian National Congress, Indian National Congress के पहला वोमेन प्रेसिडेंट कौन है? सरोजिनी नायडू, ठीक है, जो है इंडियन वोमेन प्रेसिडेंट, ठीक है। एनी बेसेंट जो है वो इंडियन नहीं था, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि first Indian woman president, Indian जो इंडियन जो था फर्स्ट इंडियन वो था Sarojini Naidu 1925। First female IAS officer वो कौन है? अन्ना जॉर्ज। उसके बाद first female speaker of Lok Sabha Meira Kumar. उसके बाद हम लोग का स्टैटिक जीके में क्या है इम्पोर्टेंट, वो है सुपरलेटिव्स इंडिया, ठीक है। इंडिया में कौन सी चीज़ जो है यहाँ पे बड़ा है, सुपरलेटिव्स है। तो यहाँ पे जो पहला देख सकते हैं यहाँ पे द लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज, कौन सा रिवर ब्रिज लॉन्गेस्ट है? भूपेन हजारिका ब्रिज। उसके बाद द हाईएस्ट डैम, कौन सी डैम जो है हाईएस्ट है इंडिया में, वो है टेहरी डैम, भागीरथी रिवर में स्थित है, उत्तराखंड में है। उसके बाद है लार्जेस्ट लेक, कौन सी है largest lake? Wular lake, Jammu Kashmir में स्थित है। The largest desert, largest desert कौन है, कौन सी है? थर, राजस्थान में है, ठीक है। उसके बाद लार्जेस्ट मॉस्क्यू, लार्जेस्ट मॉस्क्यू जो है जामा मस्जिद दिल्ली में स्थित है। ला, the highest peak, highest peak कौन सी है? गॉडविन ऑस्टिन, केटू के नाम से हम लोग जानते हैं। The highest waterfall, highest waterfall कौन सी है? जोग और गरसोप्पा, जो कि कर्नाटक में है। उसके बाद लॉन्गेस्ट रोड कौन है? N H forty four Srinagar to Kanyakumari, तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर। उसके बाद द टॉलेस्ट स्टैचू, टॉलेस्ट जो स्टैचू है कौन सी है? The statue of unity Narmada valley colony में गुजरात में है, ठीक है। सद उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the longest canal, longest canal कौन सी है? इंदिरा गांधी कैनल और राजस्थान कैनल जो कि राजस्थान में स्थित है। द लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सी है? हुबली है, ठीक है, कर्नाटक में। उसके बाद जो है द बिगेस्ट स्टेडियम कौन सी है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम, ठीक है। उसके बाद है largest saline water lake, largest saline water lake है चिल्का लेक, उड़ीसा में स्थित है। उसके बाद the largest fresh water lake, largest fresh water lake जो है वलूर जम्मू कश्मीर है।
Largest, the longest river of southern India, तो साउथ, साउथ इंडिया का जो लॉन्गेस्ट रिवर है वो कौन सी है? गोदावरी है। द लॉन्गेस्ट डैम, कौन सी लॉन्गेस्ट डैम है? हीराकुद डैम उड़ीसा महानदी में स्थित है। उसके बाद the highest award, highest award कौन है इंडिया में? वो है Bharat Ratna award. The longest sea beach, longest sea beach कौन सी है? मरीना बीच चेन्नई में है। The highest airport, highest airport कौन सी है? ले एयरपोर्ट लद्दाख में स्थित है। उसके बाद लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? कच्छ गुजरात में है। Largest state area wise, area में सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट स्टेट कौन सी है? राजस्थान में है। लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट, ठीक है, लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट कौन सी है? मुंबई महाराष्ट्र में है, Mumbai port. Indian state with longest coast line कौन सी है? गुजरात में है, जो कि 1600 किलोमीटर है। उसके बाद South Indian state with longest coast line, South India में कौन सी लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है? वो है आंध्र प्रदेश, 975 किलोमीटर। उसके बाद सुपरलेटिव्स इन वर्ल्ड, अभी इंडिया का सुपरलेटिव्स देखें, अभी वर्ल्ड का सुपरलेटिव्स हम लोग देखेंगे। तो लार्जेस्ट बर्ड कौन सी है? ऑस्ट्रिच है। स्मॉलेस्ट बर्ड कौन सी है? बी हैमिंग बर्ड। उसके बाद लार्जेस्ट सिटी कौन सी है? पॉपुलेशन वाइज लार्जेस्ट सिटी जो है टोक्यो है। उसके बाद लार्जेस्ट डेल्टा, लार्जेस्ट डेल्टा है सुंदरबन इंडिया में, जो हमारा पश्चिम बंगाल में है। उसके बाद लार्जेस्ट डिजर्ट कौन सी है वर्ल्ड में? वो है सहारा, जो कि अफ्रीका में स्थित है। Largest lake fresh water, fresh water का लार्जेस्ट लेक कौन सी है? वो है लेक सुपीरियर यूएसए में है। Largest lake salt water, salt water का लार्जेस्ट लेक है कैस्पियन सी। उसके बाद हाईएस्ट माउंटेन रेंज है हिमालय। लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है अंदीज साउथ अमेरिका में है। ये सब वर्ल्ड में सुपरलेटिव है। लार्जेस्ट प्लेनेट, लार्जेस्ट प्लेनेट कौन सी है? यानी कि जुपिटर है। Brightest and hottest planet, hottest planet also nearest to earth जो कि हमारा वेनस है। उसके बाद farthest planet, planet from the sun कौन है? नेपच्यून है। Nearest planet to the sun Mercury है। स्मॉलेस्ट प्लेनेट मरकरी है। लार्जेस्ट वॉल्केनो मौना लोआ हवाई में है। Largest, highest waterfall, highest waterfall है साल्टो एंजल फॉल्स वेनेजुएला में है। लार्जेस्ट रिवर बेसिन जो है अमेज़न बेसिन है। आ, उसके बाद लाइटेस्ट गैस जो है हाइड्रोजन है। लाइटेस्ट मेटल है लिथियम है।
लॉन्गेस्ट एनिमल जो है ब्लू व्हेल यानी कि नील तिमी जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, उसका जो लेंथ होता है 106 फीट, वेट हो जाता है एक सौ पंचानवे फीट। लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है इंडिया। विंगलेस बर्ड कौन सी है? Kiwi bird. स्मॉलेस्ट सिटी या तो स्मॉलेस्ट कंट्री भी आप बोल सकते हो, वो कौन है? वेटिकन सिटी, ठीक है। उसके बाद world organisation and their headquarters के बारे में कुछ हम लोग को जानना पड़ेगा, ठीक है। तो जितना इंपॉर्टेंट है ओनली उसी चीज़ के ऊपर आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ, कोई भी एक्स्ट्रा यहाँ पे टॉपिक नहीं है, ठीक है। जो एग्जाम में आपका आने वाला है, सिर्फ मेन सिर्फ आपका navy में नहीं, ये जो है मुंबई यानी कि जो मिंट का एग्ज़ाम है आईजीएम मुंबई, उसमें भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे, पहला यहाँ पे देख सकते हैं ब्रिक्स। ब्रिक्स यानी कि B R I C S, B R I C S का फुल फॉर्म हो जाएगा आपका B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa, ठीक है। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है शंघाई चाइना में है। गैट, गैट यानी कि general agreement on tariff and trade, इसका जो है हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। Asian development bank A D B, A D B का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मंडला यंग, मंडलुयंग फिलीपींस में है। उसके बाद एशियन, एशियन का फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations, इसका हेडक्वार्टर है Jakarta Indonesia. NATO North Atlantic Treaty Organization, इसका हेडक्वार्टर है ब्रासील्स बेल्जियम में है। सार्क यानी कि South Asian Association for Regional Cooperation, इसका हेडक्वार्टर है Kathmandu Nepal. Interpol international police, इसका जो है हेडक्वार्टर है लायंस फ्रांस में। उसके बाद world trade organisation W T O, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। ओपेक यानी कि organisation of petroleum exporting countries, इसका हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में है, ठीक है। उसके बाद E S R O, E S R O है यूरोपियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? फ्रांस में है। United States of International Children's Emergency Fund यानी कि UNICEF, United Nations International Children's Emergency Fund, UNICEF का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क यूएसए में है। International civil aviation organisation C A G, ठीक है, I for international, C for civil A aviation organisation, I C A O, ठीक है, आई सी ए ओ ये गलत है, यहाँ पे लिखा है आई सी ए ओ होगा, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मॉन्ट्रियल कनाडा में है। उसके बाद इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ, इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। International monetary fund IMF, international monetary fund का फंड का हेडक्वार्टर कहाँ पे? वाशिंगटन यूएसए में है। United Nations Educational Scientific Cultural Organisation यानी कि यूनेस्को, यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में है, फ्रांस में, ठीक है, पेरिस फ्रांस में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, W H O World Health Organization का इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। उसके बाद International Bank for Reconstruction and Development यानी कि वर्ल्ड बैंक, ठीक है, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन यूएसए में है, ठीक है। तो यह था आज का इतना क्वेश्चन। अगर आप इसको अच्छा से रट लीजिएगा या तो आप अपना नोटबुक में इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये कोई भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जितना इम्पोर्टेंस है उतना ही चीज़ आप लोग को यहाँ पे कराया गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और, और भी ऐसा वीडियो देखने के लिए आप लोग कमेंट्स कीजिए, ग्रुप में ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप, WhatsApp group, और आ, बेल आइकन को प्रेस कर रखिए क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि जितना व्यूज़ आएगा, जितना सब्सक्राइबर बढ़ेगा, उतना भी मेरा मोटिवेशन होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।